नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Next9sports पे। ये सुन सुनकर हमारे कान पक गए थे दोस्तों, विराट कोहली और रोहित शर्मा जब भी आमने सामने होते हैं तो एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते, ये एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हैं। इन दोनों की आपस में बनती ही नहीं। टीम इंडिया के खेमे में अधिकतर निराशा इन दोनों की वजह से रहती है। सबसे ज्यादा लड़ाई खबरें इनके ही खेमे से सुनने को मिलती हैं और आईपीएल से भी लोग इन्हें कंपेयर करने लग जाते हैं दोस्तों। मतलब कुछ सोच विचार करके आप कंपेयर करते हो कि ऐसे ही, क्योंकि एक तरफ है टीम इंडिया कप्तान और एक ही तरफ है टीम इंडिया का उपकप्तान। दोस्तों अगर 11 खिलाड़ी मिलकर जिस दिन खेलते हैं ना, टीम जीत उस दिन होती ही होती है। तो अगर उप कप्तान कप्तान को कोई राय देता है तो कुछ सोच समझ कर देता होगा। लेकिन हम दोस्तों इस बात से बहुत निराश थे कि रोहित शर्मा विराट कोहली के बीच जबरदस्ती की एक राइवलरी क्रिएट की जा रही थी, जबरदस्ती की हवाएं मिल रही थी अफवाहों को कि रोहित शर्मा विराट कोहली के बीच लड़ाइयां चल रही हैं। लेकिन विराट कोहली और रोहित शर्मा ने सभी फैंस जो उनकी आलोचना करते थे, उनकी लड़ाई की चर्चा करते थे और उनका कंपैरिजन करते थे, उस पर चुप्पी साधने के लिए मजबूर कर दिया था उस मैच के बाद, जिसके बारे में आप हमारी खास रिपोर्ट में सुनेंगे। क्योंकि जब एक दिन विराट और रोहित एक साथ मैदान पर उतरे थे बल्ला थामे, उस दिन चमत्कार हुआ था मैदान में दोस्तों। एक ऐसा तूफान आया था रनों का जिसको देख हर कोई हैरान था कि सचमुच क्या ये वही रोहित और विराट हैं। मतलब सचमुच ये मतलब यकीन नहीं हुआ था दोस्तों, दिन दिल खुश हो गया, दिल बाग बाग हो गया था इन दोनों की जोड़ी को देखकर। तो रोहित और विराट की जोड़ी जब भी आमने सामने रहती है तो एक राइवलरी क्रिएट जरूर होती है, लेकिन वो ही अगर एक साथ होते हैं तो वो राइवलरी नहीं दोस्तों, एक ऐसी आग बन जाती है जिससे जो कोई टकराएगा वो भस्म हो जाएगा। तो वही हाल हुआ था दोस्तों कि जिस दिन इन दोनों की बॉन्डिंग हमें मैदान पर देखने को मिली और पहले ओपनिंग करने ये जोड़ी उतर गई, वो उसमें क्या करा था हाल वो आपको बताते हैं। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि क्या और खबरें फैली हैं रोहित और विराट के बारे में, आपको सारा क्लियर कर देंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में। कोई भी दिल में कोई भी ऐसा मलाल नहीं रखना चाहते जो आपके लिए बाद में छोड़े। सबसे पहला, आईपीएल में दोस्तों ने कंपैरिजन किया जाता है कि रोहित ने 5 खिताब जीता है, विराट ने एक भी खिताब नहीं जीता, तो विराट को टीम इंडिया का कप्तान से हटाकर रोहित को कप्तान बना दिया जाए। क्या आपके नजरिए से सही है? क्योंकि अगर आप देखें रोहित शर्मा और विराट कोहली दोनों ने ही टीम इंडिया के लिए बहुत कुछ दिया है, लेकिन विराट कोहली जब से कप्तान बने उनका जरा आंकड़ा उठाकर कभी गूगल पे सर्च करके देखेगा, आंकड़ा उनका दोस्तों दिन दोगुना रात चौगुना हो गया है। उनका जो एवरेज स्कोर था, उनका जो टी ट्वेंटी में खेलने का तरीका था, उनका जो टेस्ट में खेलने का तरीका था, उनका जो वनडे में खेलने का तरीका था, सब कुछ बदल गया। तो रोहित शर्मा तो दोस्तों कह सकते हैं कि शुरुआती जो मुकाबले रहे, पहले वो मिडिल ऑर्डर पांचवें छठे से चौथे पांचवें दूसरे ऐसे करते खेलते थे, लेकिन फिर जब वीरेंद्र सहवाग ने संन्यास लिया तो उन्हें हिटमैन शर्मा का रोल मिला था और उन्होंने उसको बखूबी निभाया। तो दोनों की अलग अलग भूमिका है।
विराट कोहली ने दोस्तों राहुल द्रविड़ के साथ खेला है, विराट कोहली ने दोस्तों धोनी के साथ खेला है, धोनी के साथ बहुत लंबा समय बिताया है। तो विराट कोहली अभी डिजर्व करते हैं, मौका हर किसी को मिलना चाहिए। रोहित शर्मा दोस्तों अभी बहुत साल खेलेंगे, अगर विराट कोहली फेल होते हैं तो उसके बाद मौके रोहित शर्मा को भी जरूर मिलने चाहिए, हम उसका सपोर्ट करते हैं। लेकिन अब कंपैरिजन इस बात का नहीं होना चाहिए कि रोहित ने पाँच खिताब जीता है, विराट ने एक ही एक भी खिताब नहीं जीता। लेकिन दोस्तों अगर आप एबी डी विलियर्स और विराट कोहली के आंकड़े देखें और अगर पूरी टीम के आंकड़े देखें आरसीबी के, तो वो पूरी टीम निराश कर देगी उन आंकड़ों के सामने, क्योंकि रोहित ने भले ही पूरे ग्यारह खिलाड़ियों के साथ खेला हो, लेकिन विराट कोहली सीजन वन के साथ अपनी टीम के साथ जुड़े हुए हैं और लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि कोहली के अलावा आरसीबी की टीम के पास और कोई ऑप्शन नहीं है। कोहली ही आरसीबी की टीम को लेकर चल रहे हैं। भले ही एक भी खिताब ना जीता हो आरसीबी ने, लेकिन सबसे ज्यादा फैन फॉलोइंग आरसीबी की है। भले ही एक भी खिताब को अभी तक फाइनल के सफर तक दो बार तय किया है, लेकिन फाइनल में एक भी बार खिताब नहीं जीता। एक बार सनराइजर्स हैदराबाद के सामने हार गई थी और एक बार शायद दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स या फिर डेक्कन चार्जर्स थी इनके सामने टीम, तब हारी थी। लेकिन आपको बता दें दोस्तों, इनकी फिटनेस को लेकर भी कंपैरिजन किया जाता है। फिटनेस इस बात की कि रोहित शर्मा थोड़े बहुत हेल्दी हैं और विराट कोहली एकदम फिट है। उसके बावजूद अगर जो फिट है उसके पास एक भी खिताब नहीं है और जो अनहेल्दी है उसके पास खिताब है। दोस्तों आप जानते हैं यो-यो टेस्ट क्या होता है टीम इंडिया का, उसको पास करने के लिए खिलाड़ी कितनी जद्दोजहद करते हैं और रोहित शर्मा उसमें कभी फेल नहीं होते। ये ये है फिटनेस है रोहित शर्मा की। जो फिटनेस टीम इंडिया को चाहिए, जो कैचिंग का एकदम नजरिया चाहिए, जो फील्डिंग का नजरिया चाहिए, जो बल्लेबाजी का नजरिया चाहिए, दो सौ चौसठ रन रोहित शर्मा ने अकेले मैदान पर खड़े देकर मारे हैं। उसके लिए जो स्टेमिना चाहिए, उसके लिए ताकत चाहिए, वो शायद अगर आप देखें तो विराट कोहली अभी तक नहीं कर पाए वो काम। तो आप वहां पर भी कंपेयर करिए दोस्तों। तो रोहित शर्मा विराट कोहली में कंपेरिजन इस बात का होना चाहिए कि कौन सबसे अच्छा खिलाड़ी है, कौन क्या अच्छा कर रहा है, कौन कैसे नहीं कर रहा। लेकिन इनकी कप्तानी और उनकी उपकप्तानी के बारे में छोड़ दीजिए, क्योंकि वो टीम इंडिया मैनेजमेंट के अच्छा फैसला कोई और नहीं ले सकती। लेकिन अब आपके सबके मुंह पर ताला लगाने के लिए वो आपको रिपोर्ट दिखाने वाले हैं जो सचमुच साबित कर देगी कि रोहित और विराट अगर एक साथ हैं तो टीम इंडिया की जीत भी तय है। ये बात सिर्फ हवा में नहीं कहेंगे, आपके सामने आंकड़े रखेंगे, आपके सामने एक ऐसा जीता जागता उदाहरण देंगे जो आपने देखा था, लेकिन आप सभी को फिर से याद दिलाएंगे कि रोहित और विराट क्यों इतना इंपॉर्टेंट है टीम इंडिया के लिए। दोस्तों 11 टीम खेलेंगे तो टीम इंडिया की जीत तय होगी। कप्तान उपकप्तान से राय लेगा और कप्तान उस राय को अपनाएगा तो टीम इंडिया की जीत और भी ज्यादा सुनिश्चित हो जाएगी। तो रोहित और विराट को हम हमेशा एक साथ ही देखना चाहेंगे। हमारी यही दुआ है कि ये जोड़ी सलामत रहे। और हम तो ये भी चाहते हैं दोस्तों, जैसे विराट कोहली आईपीएल में ओपनिंग कर रहे हैं, वैसे टीम इंडिया के लिए भी ओपनिंग करना शुरू कर दें। क्योंकि अगर अपने आप को अच्छे, जैसे हम महेंद्र सिंह धोनी के लिए कहते थे कि अगर धोनी अपने आप को ऊपर लाएंगे तो अच्छा करेंगे, तो वैसे हम विराट के लिए भी कहते हैं दोस्तों, विराट कभी चौथे पर पांचवें पर खेला करते थे। क्योंकि आप देखिए टी ट्वेंटी, आप वर्ल्ड कप दो हज़ार ग्यारह देखिए, सचिन और सहवाग ओपनिंग करते थे, उसके बाद नंबर तीन पर दोस्तों वहां पर आते थे आपके सुरेश रैना आते थे, फिर उसके बाद युवराज सिंह आते थे, फिर उसके बाद विराट कोहली को मौका मिलता था। तो पांचवें पर ये भी आते थे ना, लेकिन अब पहले पर खेल सकते हैं। तो हर किसी का दिन होता है, हर किसी का एक समय होता है। तो अब देखिए हमारी खास रिपोर्ट दोस्तों, ज़्यादा बातें हो गई इस वीडियो में, आशा करते हैं जितनी भी करी आपके लिए सही होगी, जितनी भी बताई वो सब अब आपको समझ में आई होगी दोस्तों। तो देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट और बताइएगा दोस्तों, रोहित और विराट की जोड़ी क्या सचमुच एक साथ मैदान पर हमेशा के लिए उतरनी चाहिए ओपनिंग में या नहीं।
जी हाँ दोस्तों, रोहित और विराट की सबसे अच्छी जोड़ी की सबसे अच्छी मिसाल ये है कि साल 2020 के आईपीएल के तुरंत बाद भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया में वनडे सीरीज खेल रही थी और मुंबई इंडियंस को पांचवी बार खिताब दिलाने वाले कप्तान रोहित शर्मा टीम का हिस्सा नहीं थे। पहले वनडे के बाद भारतीय कप्तान विराट कोहली से जब रोहित की गैर मौजूदगी बारे में पूछा गया था तो ऐसा जवाब दिया जिसने इस बात को हवा दे दी कि उनके और हिटमैन के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। उन्होंने कहा था कि रोहित शर्मा की चोट को लेकर भ्रम की स्थिति है और उनके पास चोट की स्थिति को लेकर पूरी सूचना नहीं है। दूसरी ओर खबरें आ रही थी कि रोहित फिट हैं और देखा जाए तो यह क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए चौंकाने वाली खबर थी, लेकिन यह सिर्फ कयास थे कि दोनों के बीच मतभेद हैं। दोनों में से किसी ने भी कभी इस मामले पर खुलकर बात ही नहीं की। अब जबकि भारतीय टीम ने दुनिया की नंबर वन टीम इंग्लैंड को तीन दो से हराकर रौंद कर उसका मान मर्दन किया है, तो विराट और रोहित के बीच दूरियों की अफवाह साबित करने का साक्ष्य भी मिल गया। दरअसल सीरीज के चौथे मैच में विराट कोहली मैदान से बाहर गए थे और रोहित ने आखिरी समय तक कप्तानी करते हुए टीम को जीत दिलाई। अब एक बार फिर कुछ ऐसा ही देखने को मिला, जहां पांचवें टी ट्वेंटी मुकाबले में भारतीय टीम के नियमित कप्तान विराट कोहली फील्डिंग के दौरान देर से उतरे और मैदान से बाहर चले भी गए। इस दौरान उपकप्तान रोहित शर्मा ही कप्तानी करते नजर आए और यह उन आलोचकों के लिए बड़ा जवाब था जो दोनों के बीच मन मुटाव की बात कर रहे थे। रोहित और विराट के बीच बॉन्डिंग जबरदस्त नजर आई और यही भारत की जीत में अहम साबित हुई। इनके बीच मैच में दौरान बॉन्डिंग का एक और जीता जागता उदाहरण देखने को मिला। दरअसल केएल राहुल नहीं थे उस समय और रोहित शर्मा पहले विराट कोहली के साथ ओपनिंग करने उतरे थे। दोस्तों, जब केएल राहुल की गैर मौजूदगी थी तो विराट कोहली ने उसका फ़ायदा उठाया और मिडिल ऑर्डर में सूर्य कुमार यादव को जगह दी थी, जिसकी वजह से टीम इंडिया बहुत मजबूत दिख रही थी, क्योंकि रोहित और विराट ओपनिंग करने के लिए उस समय पर उतरे थे। किसी भी दर्शकों को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ कि रोहित और विराट, जिनके बीच मनमुटाव रहता है, वो ओपनिंग करने एक साथ कैसे उतरे हैं। सभी के मन में यही सवाल चल रहा था और इस सवाल का जवाब उन्होंने अपने बल्ले से दिया, क्योंकि उस मैच में चौंतीस गेंदों में चौंसठ रन की पारी तो रोहित शर्मा ने खेली और बावन गेंदों में नाबाद पारी अस्सी रन की विराट कोहली ने खेली। इन दोनों ने पहले विकेट के लिए चौवन गेंदों में चौरानवे रन जोड़े। इस भागीदारी में रोहित से ज़्यादातर रन बटोरे और कोहली दूसरे छोर पर स्ट्रोक्स भरी पारी का लुत्फ उठाते देख रहे थे। पहले दो मैचों में रोहित को आराम दिया गया था। उस वक्त विराट इस फैसले को लेकर आलोचकों के निशाने पर थे। मैच की बात करें दोस्तों तो भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो विकेट पर 224 रन का विशाल स्कोर बनाया था और फिर इंग्लैंड को निर्धारित 20 ओवर में 8 विकेट पर एक रन पर रोक दिया था। भारत की ओर से शार्दुल ठाकुर ने सर्वाधिक तीन विकेट लिए। इस सीरीज में उन्होंने कुल आठ विकेट लिए। उनके अलावा इस मैच में भुवनेश्वर कुमार ने दो और हार्दिक पांड्या तथा टी नटराजन ने एक एक विकेट लिया था। लेकिन विराट और रोहित की ओपनिंग जोड़ी की वजह से टीम इंडिया ने एक शानदार जीत दर्ज करी और इतिहास के पन्नों में हमेशा ही ये जोड़ी अमर रह गई, क्योंकि जिस प्रकार की शुरुआत इन दोनों ने की थी वो बहुत ज़्यादा विस्फोटक थी। Next9sports की रिपोर्ट।